What is SEO? SEO stands for search engine optimization. अगर आपका भी सेम आंसर है तो इस वीडियो को पूरी अंत तक देखें, बिकॉज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन एक्चुअली होता क्या है। मैं रवि रंजन आपका BIG FACTION youtube channel पे फिर से स्वागत करते हैं। जैसा कि मैंने इस वीडियो के स्टार्ट में आपसे पूछा कि what is search engine optimization या SEO, जी हाँ, आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो हम जब भी कभी किसी का इंटरव्यू लेते हैं या किसी को ट्रेन करते हैं या वर्क से रिलेटेड कहीं पे जाते हैं और वहां पे अपने क्लाइंट को बोल-, बोलते हैं कि हम आपका वेबसाइट का SEO करेंगे, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि उनका वेबसाइट को हम SEO use करते हुए सर्च इंजन पे रैंकिंग लाएंगे, जहां पे कोई भी उस प्रोडक्ट से रिलेटेड या फिर उस वेबसाइट के सर्विसेज से रिलेटेड कोई सर्च करेगा उस सर्च इंजन पे तो उसकी रैंकिंग बनेगी, और जब रैंकिंग बनेगी तो विजिबिलिटी आएगी, और ऑब्वियसली विजिबिलिटी आएगी तो काम आएगा। SEO जो बना है वो बेसिकली दो वर्ड से SEO बना है। सर्च इंजन एक पहला वर्ड हुआ और ऑप्टिमाइजेशन दूसरा वर्ड हुआ। सो, सबसे पहले बात करते हैं सर्च इंजन के बारे में। What is a search engine? A search engine a software that has been created to search for information और डेटा और to find information from world wide web, internet के जरिए या फिर किसी और मीन्स के जरिए। बिकॉज हम सभी को पता है कि आज के टाइम पे थाउजेंड्स ऑफ वेबसाइट है जिनके पास millions of TB of data है जो इस सर्च इंजन पे स्टोर हुआ है। बहुत मेहनत लगता है सर्च इंजन में डेटा स्टोर करने के लिए, और ये सारे सिस्टम को क्रिएट करके एक सर्च इंजन बना है। तो अगर कोई सर्च इंजन की बात करें तो हमारे दिमाग में गूगल ही आता है। और अब दूसरे वर्ड के बारे में बात करते हैं, optimization. So what is optimization? Optimization means using something perfectly. So what I mean to say here, मैं यहां क्या कहना चाह रहा हूं कि we'll do the best optimization of the search engine in search of engine optimization, that is use the search engine to the advantage in a better way, जहां पे हम उस एडवांटेज को यूज करके हम अपना प्रोडक्ट्स को, अपना सर्विसेज को टॉप पे रख सकते हैं। किस तरह हम अच्छे अच्छे टेक्निक्स को यूज करते हुए, ऑप्टिमाइज करते हुए कोई कीवर्ड सेट को पकड़ के और उस कीवर्ड सेट पे ऑप्टिमाइजेशन को स्टार्ट करेंगे और अपना वेबसाइट या सर्विसेज को वाले पेजेस को हम लोग रैंकिंग पे लाएंगे सर्च इंजन पे। सो सपोज कि मेरे पास एक वेबसाइट है या बिजनेस है जो मेरे को सर्च इंजन पे लाना है ताकि कोई भी पर्सन इसको देखना चाहे या सर्च करना चाहे मेरे बिजनेस को, प्रोडक्ट को, सर्विसेज, वो सर्च करे, और जब वो सर्च सक्सेसफुल होगा तो उसको मेरा प्रोडक्ट दिखेगा तो सर्विसेज आएगी। तो this is the best use of search engine in optimization that we can do. The next question is how do we optimize search engine? हम सर्च इंजन को ऑप्टिमाइज कैसे करते हैं? तो जैसे कि मैंने कहा था कि सर्च इंजन वो सॉफ्टवेयर है कि जो कि बहुत एफर्ट्स के बाद बनता है, एंड ये सबसे पहले एक बहुत ही सिक्योर नेटवर्क होता है, जैसे कि गूगल। आप गूगल के बैकएंड के साथ टैम्पर नहीं कर सकते हैं, ना ही आप गूगल के बैकवर्ड में जाके एल्गोरिदम या कोडिंग के साथ कुछ चेंजेस कर सकते हैं। ये एक सिंपल लैंग्वेज में हम उसके सर्च इंजन पे उसके मुताबिक ऐसे ऐसे एक्टिविटीज परफॉर्म करेंगे जहां पे वो मेरे प्रोडक्ट्स को या सर्विसेज को अपने टॉप के पेजेस पे शोकेस करने वाला है, और that also with a set of keywords. So SEO works on basically three type of activities: on page SEO, Off page SEO and technical SEO. On page SEO की अगर हम बात करें, इसका मतलब हम अपने वेबसाइट पर रेलेवेंट चेंजेस जो करते हैं, जैसे टाइटल पे चेंज किए, कंटेंट में चेंज किए, इमेजेस पे चेंज किए, ब्लॉग्स में चेंज किए, आर्टिकल्स पे चेंज किए, कुछ डेटा उन्होंने ऐड किया, तो ये ऑन पेज SEO के अंदर आता है। ऑफ पेज SEO होता है कि जहां पे हम लोग अपने वेबसाइट के लिंक को as a back link use करते हैं, उसको ऑफ पेज SEO बोलते हैं। और तीसरा टेक्निकल SEO। टेक्निकल SEO को वो मतलब होता है जहां पे हम ये मेक श्योर करते हैं कि जब हमारी वेबसाइट ओपन हो रही हो वो ज़्यादा समय नहीं ले रही हो, उसको ओपन करने में ज़्यादा समय ना लग रहा हो, ज़्यादा लैग नहीं हो रही हो। या फिर और भी एक चीज़ हो सकती है, हम एसएसएल सर्टिफिकेट मेंटेन करके नहीं, हमारा वेबसाइट गूगल के सर्च पे सेफ दिखा रहा है कि नहीं, तो ये सारी चीज़ें टेक्निकल SEO के अंदर आती है। सो, जैसा कि हमारी कंपनी एक एसपीएन है, service provider network, other than that हम लोग digitalmarketing भी करते हैं और साथ साथ इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग भी करते हैं। तो अगर आप गूगल पे जाएंगे और ये मेंशन करेंगे best digital marketing agency in Bangalore, तो आपको जैसे आप देख सकते हैं वीडियो पे BIG FACTION का रिजल्ट शो होगा। या फिर अगर आप जाएंगे नेक्स्ट टॉपिक पे best influencer marketing company in Bangalore और एजेंसी इन बैंगलोर, तब भी आपको BIG FACTION का ही रिजल्ट वहां पे दिखेगा। तो ये सब होती है एक SEO का पार्ट। आप ऐसे करके SEO से अपना रैंक कर सकते हैं, वेबसाइट को रैंक कर सकते हैं, सर्विस रिलेटेड पेजेस को रैंक कर सकते हैं। सो ये होती है SEO की टेक्निक्स जिसके मदद से हम सर्च इंजन को यूज करते हैं अपने बिजनेस को अच्छे तरीके से प्रमोट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको आज का वीडियो जरूर पसंद आया होगा। आपको SEO से रिलेटेड सारे टर्म्स एंड कंडीशन समझ में आएंगे कि ये वर्क कैसे करता है। अगर कल को आप जाके ये सोचें कि हमने अपना सारा SEO का वर्क कर लिया है, हम लोग ये तीनों चीज ऑन पेज, ऑफ पेज और साथ ही साथ टेक्निकल SEO पॉइंट को भी कवर कर लिया है, अब मेरे वेबसाइट जो है कल के कल दिखने लगेगी, तो आपका आंसर गलत है। यहाँ पे यहाँ पे जाते जाते मैं एक टर्म को और आप इंट्रोड्यूस या नॉलेज कराना चाहूंगा कि अगर आप सोच रहे हैं कि कोई वेबसाइट आपसे रिलेटेड है और वो टॉप पे रैंकिंग पे कर रही है, तो आप अपनी भी जो वेबसाइट बना रहे हैं सेम डिटेल्स या सेम चीज़ कंटेंट को कॉपी पेस्ट करके आप यूज़ कर रहे हैं, तो सो that आपको ये लगेगा कि आपकी वेबसाइट भी तब टॉप रैंक करने लगेगी बिकॉज मैंने डिटेल्स या डेटा सेम यूज़ किया है। तो आप यहाँ पे बहुत ही बड़ी गलतफहमी में हैं। इसको हम लोग बोलते हैं ब्लैक हैट टेक्निक, जो कि गूगल इजीली कैप्चर कर लेता है। तो जब भी आप यहाँ पे ब्लैक हैट टेक्निक को यूज करेंगे, हो सकता है आप कुछ समय तक SEO पे टॉप पे रहें, बट डेफिनेटली जब गूगल इसको रिव्यू करेगी तो आपके कंटेंट को वो नीचे ले आएगी या फिर आपके कंटेंट को बैन भी कर सकती है। इसलिए ये हमेशा मेक श्योर करें कि जब भी आप SEO करते हैं तो आप अपने यूनिक स्ट्रैटेजी को ही SEO करें, बिकॉज तभी आपको बेस्ट रिजल्ट और लॉन्ग टर्म रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर आप कुछ और चीज़ से टेक्निक भी करेंगे जो कि ब्लैक हैट के अंदर आती है, तो डेफिनेटली आपको हो सकता है कि प्राइमरी सक्सेस मिल जाए, बट लॉन्ग टर्म आपके पास फेलियर ही रहेगा। सो ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि हम चैनल की से और भी वीडियोज इस तरह के लेके आए तो प्लीज comment box में अपने कमेंट जरूर मेंशन करें। सो फिलहाल के लिए आज के लिए धन्यवाद। BIG FACTION से बने रहने के लिए थैंक यू.